हेलो एवरीवन, जैसा कि आप लोग बहुत डिमांड कर रहे थे कि भैया operating System का वीडियो लाइए, तो मैं आपको बताया था कि एग्जाम से पहले आपका कम से कम 10 से 15 दिन पहले आपका पूरा recovery batch खत्म कर देंगे। तो अभी आपके एग्जाम में समय है और ये आपका लास्ट वीडियो है recovery batch का operating System. और आप लोग यहाँ पे देख सकते हो कि यहाँ पे जीरो जीरो इक्कीस हो रहा है, मतलब बारह बज के इक्कीस मिनट में मैं इस वीडियो को रिकॉर्ड कर रहा हूँ। और देखो डेट भी बदल चुका है 30/3/2023, ठीक है। तो सबसे पहले कि अभी मैं इस वीडियो को रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो आपको हो सकता है कि आ, आज से मतलब आज मिल जाएगा, 30 तारीख हो रहा है, 12 बज रहा है, मतलब आपको 12-11 बजे तक ले आपको वीडियो ये मिल गया होगा, ठीक है, आप लोग देखते होगे तो। और दूसरा चीज़ क्या है कि देखो अभी फ़ैन वगैरह ऑफ है, बहुत प्रॉब्लम होता है वीडियो बनाने में, लेकिन चलो कोई बात नहीं, आप लोग इतना प्यार देते हो, आपके लिए operating System फाइनली लेके आ चुका हूँ। चलिए पहले इसको पढ़ते हैं और फिर आपको क्या-क्या गाइड करना है बताएंगे। तो सबसे पहले देखो operating System, ध्यानपूर्वक समझे ना कि ये, ये मेन टॉपिक है operating System का, एक पूरा पेपर होता है operating System foxpro का। तो सबसे पहले operating System, operating System क्या है कि थोड़ा रेड कलर लेते हैं तब मजा आएगा। हाँ, operating System देखो, operating system is a collection of set of program which manage all the research resource of the computer system. Operating system क्या है? Operating System एक ऐसा कलेक्शन है प्रोग्राम का जो क्या करता है, हमारे computer system को मैनेज करता है। मतलब देखो बहुत सारे प्रोग्राम का एक कलेक्शन से एक operating System बनाया गया और वो क्या करता है, हमारे कंप्यूटर को मैनेज करता है, ठीक है। किस प्रकार से मैनेज करता है, जैसे कि विंडो, जैसे अगर कंप्यूटर में आपका विंडो ही नहीं रहेगा तो आप कोई काम कर पाइएगा, नहीं कर पाइएगा ना। ऐसे ही मैक, लिनक्स, डॉस, यूनिक्स, ये सब क्या है, operating System है। जब तक ये कंप्यूटर है इसमें पहले आप डालिएगा ना विंडो 8 डालिएगा कि विंडो 10 डालिएगा, तो वो सब क्या है, operating System है। तो वो क्या करता है, विंडो 10 या विंडो 8 जो भी आप रखते हैं वो किसके किस तरह बनाया गया है, बहुत सारे प्रोग्राम को मिला के ना बनाया गया है। It is the it is and the intermediator between the user and hardware. ये क्या करता है, इंटरमीडिएटर का काम करता है यूजर और हार्डवेयर के बीच में। जैसे मैं एक यूजर हूं और ये मेरा एक हार्डवेयर है, ठीक है, computer system. तो मेरे बीच और इनके इसके बीच इंटरमीडिएटर का काम करता है, मतलब कुछ प्रोसेस देना है हमको, काम करवाना है, तो ये कैसे समझेगा। जैसे यहाँ पे देखो अच्छे से मैं समझाया हूँ, जैसे मैं यहाँ पे यूजर हूँ, ये कंप्यूटर है, तो ये इसके ये operating System के हेल्प से हम लोग एक दूसरे से बात कर पाते हैं, अपना इन्फॉर्मेशन दे पाते हैं चाहे ले पाते हैं, ठीक है। जैसे कि और अच्छे से एक्सप्लेन करते हैं, जैसे एज we know, जैसे मैं कहना चाहता था कि operating system is the mediator between user and hardware. Operating system क्या है, मीडिएटर है यूजर और हार्डवेयर का। जैसे कि हाई लेवल लैंग्वेज और बाइनरी लैंग्वेज, यूजर क्या सीखता है, हाई लेवल लैंग्वेज हम लोग जानते हैं, लेकिन हार्डवेयर बाइनरी लैंग्वेज जानता है। सिर्फ हार्डवेयर क्या, कंप्यूटर सिर्फ क्या जानता है, 0 और 1 जानता है। लेकिन लेकिन operating System का मदद से हमारा जो भी हम लोग आज टाइप करते हैं अपने लैंग्वेज में, वो कंप्यूटर समझ पाता है। किसके हेल्प से? Operating System के हेल्प से। इतना समझ लो बस। अब देखो ये हमारा एक फर्स्ट प्रोग्राम है। The first program that loaded on a computer when you switch it on is called its operating system. ये हमारा पहला प्रोग्राम होता है operating System का। जैसे हम लोग स्विच ऑन करते हैं, खुलता है, वो हमारा पहला प्रोग्राम रहता है operating System, उसी को हम लोग operating System कहते हैं, ठीक है। देखो लगभग operating system, what is operating system आ जाएगा तो आप आराम से इसको इतना बड़ा फिगर वगैरह बना के ऐसे लिख सकते हो। देखो एक पेज आराम से आप इसको कवर कर सकते हो, ठीक है। और भी अगर नहीं हो रहा तो इसमें से कुछ पॉइंट उठा लेना, ये भी है operating System के बारे में। जैसे कि सेम वही चीज़ है कि operating system is a collection of system, uh, system program that together control the operation of, थोड़ा सा वर्ड इधर उधर रहता है, मेरा थोड़ा सा ईजी आपको वर्ड लगेगा पढ़ने में, तो इसीलिए मैं लाया हूँ। It is the most important part of any computer system. एक दो लाइन इसमें से भी चुरा लेना, जैसे होता है ना कि कुछ अपने से, जब तक कुछ अपने से, देखो मैं आपको पढ़ा दिया, अब आपको प्रैक्टिस करना है कि किस प्रकार से मैं हर क्वेश्चन का आंसर अढ़ाई पेज में लिख सकता हूँ, तो वो आप ना करिएगा। मैं आपको लगभग कोशिश करता हूँ कि हर क्वेश्चन का आंसर है, हर जो भी चीज़ पढ़ा रहा हूँ उसको इस प्रकार से पढ़ाऊँ कि आप कम से कम दो पेज में आराम से लिख ले, ठीक है, कम से कम, क्योंकि ए बी करके क्वेश्चन आता है, अगर दो पेज में भी एक क्वेश्चन लिखते हैं तो चार पेज हुआ, ऐसे अगर पांच क्वेश्चन लिखेंगे तो चार सोलह सत्रह पेज आप लिखे ना, मतलब हर कोई तो चार पेज में नहीं ना लिखिएगा, उससे ज़्यादा किसी को कम में करके ऐसे लिखिएगा तो बीस पच्चीस पेज बाईस पेज अगर लिख के आ जाएगा तो सफिशियंट है। तो इसमें से भी कुछ पॉइंट ले लीजिएगा, सेम वही चीज़ है यहाँ पे। एक चीज़ यहाँ पे समझने का है कि ये फिगर देखो, इसको बना के ऐसा ही ये देखो यहाँ पे ऐसे ये पूरा मिल जाएगा, एक हो गया, फिर ये भी, ये दूसरा हो जाएगा बॉक्स, ये तीसरा हो जाएगा, यहाँ से बॉक्स एक जाएगा, और फिर ये चौथा, इसको मिला देंगे तो लगभग चार बॉक्स है, ठीक है। इसको थोड़ा सा हम छोटा करते हैं फिर समझाते हैं। देखो ये लगभग चार बॉक्स है और इसमें सबसे पहले देखो हार्डवेयर, हार्डवेयर मतलब ये हार्डवेयर नहीं रहेगा तो कोई काम हो पाएगा। ऑल फिजिकल डिवाइस और कंपोनेंट, वो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, हार्डवेयर। सबसे पहला जो काम होता है वो हार्डवेयर का हो गया। इसके बाद operating System, operating System ही नहीं रहेगा तो उस हार्डवेयर अगर है operating System नहीं है तो कोई काम हम लोग कर ही नहीं सकते। तो उसके बाद हाँ operating System का काम आता है, उसका डेफिनेशन आप लोग पढ़े हैं अभी, वो लिख दीजिएगा। इसके बाद एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर, अब अगर operating System ठीक है हम इसमें अपलोड कर दिए, लेकिन अब कोई काम करना है तो उसके लिए सेपरेट operating System तो बना है ना, किसी operating System पे ना काम करेंगे, किसी ऐप पे ना काम करेंगे, तो उसके लिए हम लोग किसका यूज करते हैं, operating System का। अब इन सब चीज़ को अगर हम लोग इंस्टॉल कर देंगे, इसके बाद इसको ऑपरेट करने के लिए तो चाहिए, ऑटोमेटिक तो ऑपरेट नहीं ना होगा, कोई इन्फॉर्मेशन देने वाला तो चाहिए, तो कौन होगा, यूजर। तो लास्ट में हमारा हम लोग हो जाते हैं यूजर, ठीक है। तो इस प्रकार से बॉक्स बना के लिख सकते हैं, यही समझाया गया है, ठीक है। तो ऐसे करके आप लोग कम से कम दो अढ़ाई पेज इससे आराम से लिख सकते हैं।
इसके बाद देखो types of operating system. Types of operating system भी भी एक क्वेश्चन है, बार बार पूछा जाता है। जैसे operating system में भी classify into the following types, बहुत सारे टाइप होते हैं, जैसे कि single user operating system, multi user operating system, single tasking operating system, multi tasking operating system, real time operating system, network operating system, distributed operating system. और एक और दो और है, और भी लिख सकते हो। एक नंबर पे एक होता है रियल, रियल टाइम हो गया ना, एक लाओ इधर नीचे लिखे थे डिस्ट्रीब्यूटिंग बैच operating System एक होता है, ठीक है, एक बैच ऑपरेटिंग, इसको भी लिख, लिख लेना, बहुत ईजी है। और time, time sharing operating system, time sharing दो दो बार आ गया क्या, टाइम शेयरिंग operating System लग रहा है दो बार आ गया ये क्या, हाँ ये दो बार मेरे से हो गया गलती से, ठीक है, ये सेम ही चीज़ है, दो बार आ गया टाइम शेयरिंग operating System. तो सबसे पहले हम लोग समझते हैं ऑपरेटिंग डिफिनीशन के साथ समझते हैं, ठीक है। कम से कम types of operating System में अगर क्वेश्चन आ जाए तो आप लोग छः सात कम से कम लिख के आइएगा तो वो सफिशियंट है। मतलब पहले आप लोग पेज भरने के लिए किस प्रकार लिखिएगा, सबसे पहले कि, अ, types of operating system following type होता है, और वन नंबर पे सिंगल यूजर operating System जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है, मल्टी यूजर ऑपरेटिंग, एक एक लाइन छोड़ के, चाहे नहीं एक एक लाइन छोड़ के नहीं, ग्रेजुएशन में आप लोग लाइन छोड़ के मत लिखिएगा, ये गलती मत करिएगा। बोलो हर क्वेश्चन का आंसर लिखने के बाद गैप दो तीन लाइन दे के उसके बाद लिखिएगा। लेकिन कितने लड़के को मैं देखता हूँ कि एक लाइन लिखे फिर एक लाइन छोड़े, एक लाइन लिखे, तो आप नर्सरी और वन टू का एग्जाम नहीं दे रहे हो कि आप एक ऐसे ग्रेजुएशन में आप लाइन मत छोड़िएगा। खैर वो सब मैं आगे आपको डिस्कस करूंगा, अभी समझ, समझते हैं यहाँ पे। तो देखो single user, multi user, single tasking ऐसे आप लोग लिख दीजिएगा और उसके बाद वन बाई वन करके उसको डिफाइन करिएगा। जैसे फर्स्ट नंबर ऐसे लिख दीजिएगा, सिंगल यूजर operating System क्या होता है। तो सिंगल यूजर नाम से स्पष्ट है कि जो सिंगल यूजर के लिए बना हो, तो मतलब operating system which allow only one user to work on a computer at a time is known as single user operating system. Same वही काम बोले जो नाम से ही क्लियर हो जाना चाहिए, आपको समझ लेना चाहिए कि सिंगल यूजर मतलब जो एक यूजर एक टाइम पे सिर्फ एक ही काम कर पाए कंप्यूटर सिस्टम पे, उसे हम सिंगल यूजर कहते हैं, ठीक है। जैसे कि M S DOS, window, window ninety eight है, ऐसे ही विंडो एट है, ई टी सी, ठीक है। इसके बाद मल्टी यूजर क्या होता है? मल्टी यूजर मतलब जो मल्टी यूजर एक साथ काम कर पाए एक, एक समय पे, उसको मल्टी यूजर कहते हैं। वही चीज लिखा हुआ है, multi user operating system allow a number of user to work together on a single computer. Unix is a multi user operating system. ये भी याद रखिएगा, मल्टी यूजर operating System कौन है? यूनिक्स है। It is, it is not that all user will sit on computer at the same time. Each user will be provided with terminal and all such terminal will be connected with the single computer system called server. देखो ये, ये नहीं कहना चाहता है कि मतलब ये नहीं कि एक बार में अब हम लोग एक कंप्यूटर पे बैठे हैं और इस पे तीन चार आदमी बैठ गए काम करने के लिए, तो वो मल्टी यूजर मल्टी यूजर वो भी हो जाएगा, लेकिन देखो एक कंप्यूटर पे तीन चार आदमी एक साथ काम नहीं ना कर सकता है। इस कंप्यूटर से हम यहाँ पे चार पांच कंप्यूटर रखे हुए हैं और सब एक टर्मिनल से जोड़ दिए सर्वर के थ्रू, ठीक है। लेकिन काम मेरा मेन इसी कंप्यूटर के थ्रू ये सब कंप्यूटर कर रहा है, ठीक है, तो उसे मल्टी यूजर कहते हैं। मतलब एक प्रोसेसर रहेगा और सभी में वही चीज़ कनेक्ट रहेगा, ठीक है। इसके बाद जैसे एक सीपीयू हुआ और उस पर मतलब बहुत सारे कंप्यूटर चल रहा है, तो वो भी क्या हो गया, एक मल्टी यूजर हो गया। ऐसे हो गया हमारा सिंगल टास्किंग operating System. लेकिन यहाँ पे हम लोग operating System का बात कर रहे हैं, तो operating System मतलब क्या, जैसे यूनिक्स एक operating System है, एक यूनिक्स operating System है, उसी से हम सब टर्मिनल सर्वर के थ्रू और कंप्यूटर में वही चीज़ प्रोग्राम रन कर दिए, और उसी यूनिक्स पे आप भी काम कर रहे हो, ये भी काम कर रहा है, वो भी काम कर रहा है, ऐसे करके हम टर्मिनल बना दिए। तो अब बस इसको डिफिनीशन लिख दीजिएगा, ज़्यादा समझने की अभी ज़रूरत नहीं है। सिंगल टास्किंग operating System क्या होता है? सिंगल टास्किंग मतलब operating system which can execute a single job at a time is known as single tasking operating system. मतलब देखो यहाँ पे वहाँ पे क्या था, सिंगल यूजर और सिंगल टास्किंग बहुत अंतर है। सिंग, सिंगल यूजर मतलब होता है कि सिंगल यूजर एक टाइम पे सिर्फ एक ही आदमी काम कर सकता है कंप्यूटर सिस्टम में, ठीक है। और सिंगल टास्किंग कहने का मतलब हुआ कि ऐसा operating System जिस पे सिंगल टास्किंग मतलब एक टाइम पे सिर्फ हम लोग एक ही काम कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे देखो हम अभी पढ़ा रहे हैं आपको, अगर हमको गाना सुनने का मन किया, ठीक है, तो हम गाना भी यहाँ पे सुन सकते हैं इस विंडो में। Operating System जो मेरे पास अभी है विंडो, विंडो इलेवन है। और इसके बाद हमको मन किया कि टाइपिंग करें तो हम टाइपिंग भी कर सकते हैं। तो एक साथ हम तीन चार काम कर लिए। लेकिन सिंगल टास्किंग operating System में क्या होता है कि एक समय पे एक ही काम कर सकते हैं। लिखा वही operating system which is execute a single job at a time is known as single tasking operating system. For example M S DOS हो गया, ठीक है, ये सिंगल यूजर operating System है। अब मल्टी टास्किंग operating System मतलब जो एक समय पे बहुत सारा काम आप कर सकते हो, वही मल्टी टास्किंग। थोड़ा फास्ट हम लोग चलते हैं, पढ़िएगा तो आपको समझ में आ जाएगा, बहुत ईजी वे में ये सब डिफिनीशन है। इसके बाद रियल टाइम operating System, नाम से ही क्लियर होना चाहिए, रियल टाइम जो एट ए टाइम कोई काम होता है, मतलब वही चीज लिखा है। Real time operating system work towards providing immediately processing and also responding to user command in a very short time. मतलब जैसे हम लोग कोई काम दिए कंप्यूटर को, तुरंत उसको हमको प्रोसेस करके दे दिया, तो वही रियल टाइम operating System हो गया। इसके बाद नेटवर्क operating System और इसका डिस्ट्रीब्यूटेड operating System, ठीक है, सब देखो यहाँ पे हम अच्छे से लिखे हैं अपने से। डिस्ट्रीब्यूटेड operating System देखो यहाँ, यहाँ से देखिए, इसको भी पढ़ के समझ सकते हो, ठीक है ना। तो मैं इसको अच्छे से एक्सप्लेन किया हूँ यहाँ पे अपने से, जो इसमें से हमको लगा कि डिफिनीशन आपको दिक्कत हो सकता है उसको मैं यहाँ पे लिखा, ठीक है। ये नोट्स मेरा पहले का बनाया हुआ था, थोड़ा पानी वगैरह इस पर गिर गया था इसीलिए इस टाइप का थोड़ा हो गया है, ठीक है। तो लेकिन फिर भी आपको दिख रहा है, ये नोट्स आपको प्रोवाइड कर देंगे, आप अच्छे से पढ़ पाइएगा। नहीं पढ़ पाते तो हम जरूर लिख लेते हैं। पहले अभी हम देखेंगे सेवन नंबर पे कि डिस्ट्रीब्यूटेड operating System क्या होता है। तो when many computers are interconnected to each other through a network for the purpose of sharing their task, then it is called distributed operating system. All these computers may be located at many place, places around the globe. मतलब डिस्ट्रीब्यूटेड operating system क्या करता है कि इंटरकनेक्टेड रहता है ईच अदर, हर एक कंप्यूटर एक दूसरे से इंटरकनेक्ट रहता है। किसके थ्रू, किस काम के लिए, तो डाटा को शेयर करने के लिए। उसका मेन पर्पस क्या रहता है, डाटा को शेयर करना। और ये सभी कंप्यूटर आपस में कनेक्ट रहता है एक ग्लोब के थ्रू। जैसे आप लोग नीचे फिगर में देख सकते हो एक नेटवर्क है, कोई भी एक सर्वर है जैसे नेटवर्क है, और उसके थ्रू यहाँ पे चार कंप्यूटर कनेक्ट है, ये चार से अधिक भी हो सकता है। तो ये हमारा डिस्ट्रीब्यूटेड operating System होता है। इसके बाद थोड़ा सा पीछे आते हैं, इसके बाद होता है batch operating system. Batch operating system क्या होता है, the batch operating system will work to submit similar kinds of job together. मतलब बैच operating System नाम से क्लियर है कि एक बैच बनाता है। मतलब देखो कि एक प्रकार का अगर पाँच छः जॉब तुम्हारे पास आते हैं, ठीक है, पाँच छः आदमी काम करने के लिए आता है और एक प्रकार का उसका काम है, तो क्या करेगा कि सिमिलर टाइप का जो भी जॉब होगा उसको एक बैच में बना देगा। जैसे job one, job two, job three, job four, job five, यहाँ पाँच जॉब हमारे पास आते हैं, जैसे आप लोग फिगर में यहाँ पे देख सकते हो, ठीक है। और उसको क्या करता है सबसे पहले कि जॉब वन और जॉब थ्री का काम सेम है, तो एक बैच बना दिया बैच वन, और बैच टू में जैसे जॉब टू, फोर और फाइव का काम सेम है तो इसको एक अलग बैच बना दिया और फिर सीपीयू से काम करेगा, ठीक है। तो ये काम क्या होगा, फास्ट होगा। तो वही होता है हमारा बैच operating System, एक बैच बना के काम करता है। इसके बाद होता है टाइम शेयरिंग operating System. तो इसी प्रकार यहाँ पे टाइम शेयरिंग होता है, जैसे यहाँ पे लिखा है the time sharing operating system work with the time share concept. Here the CPU will provide the same time period which each every process to complete each task as soon as possible, uh, whether it is the long process of short process. मतलब वही करता है कि सब किसी को, जैसे यहाँ पे पांच जॉब आते हैं हमारे पास काम करने के लिए सीपीयू के पास, तो सबको सेम समय देगा। जैसे पहले वाले को एक मिनट समय दिया, दूसरे वाले को भी एक मिनट समय दिया, तीसरे वाले को भी एक मिनट समय दिया। और जैसे पहला वाला जॉब जल्दी खत्म हो गया तो उसका जो समय बचे वो दूसरे में ट्रांसफर कर देगा, ऐसे करके टाइम शेयर करता है। वही चीज़ यहाँ पे दो बार रिपीट हो गया टाइम शेयरिंग। तो ये हमारा हो जाएगा types of operating system, इसको अपने से लिख लीजिएगा, ठीक है, पूरा आपको क्लियर कर दिए। इसके बाद आता है हमारा फंक्शन ऑफ operating System. ये भी क्वेश्चन आता है, फंक्शन ऑफ operating System क्या होता है, जैसे process management, memory management, input output management, file management, इसके बाद सिक्योरिटी मैनेजमेंट, शेड्यूलिंग, ये सब क्या है हमारा फंक्शन है। मतलब जैसे हम लोग कंप्यूटर का फंक्शन पढ़े थे ना कि ये फंक्शन उसका है, जैसे आउटपुट इनपुट करता है, सेम वही operating System का मेमोरी मैनेजमेंट, मतलब मेमोरी स्टोर करने का operating System में रहता है कैपेसिटी। इसके बाद इनपुट आउटपुट मैनेजमेंट के थ्रू हम लोग इनपुट भी डालते हैं और आउटपुट भी मतलब प्रोवाइड करा मिलता है हमें कंप्यूटर से। ये सब चीज़ अपने से बना बना के इसको अपने से लिख लीजिएगा, एक दो बार पढ़िएगा समझ में आ जाएगा, तो यहाँ से इसको लिख लीजिएगा।
इसके बाद ये प्रोसेस मैनेजमेंट हो गया। इसके बाद देखो प्रोसेस मैनेजमेंट में होता है प्रोसेस स्टेट होता है। प्रोसेस स्टेट क्या करता है कि वो पांच प्रकार का होता है, जैसे dormant state, ready state, running state, suspended state और टर्मिनल स्टेट, टर्मिनेटेड स्टेट, ये पांच होता है। देखो किस प्रकार से होता है। सबसे पहले प्रोसेस स्टेट, प्रोसेस स्टेट को हम लोग बोलते हैं डोमिनेंट स्टेट, मतलब जो जैसे हम लोग क-, कोई काम हम लोग कंप्यूटर को दिए करने के लिए अभी, लेकिन कंप्यूटर सबसे पहले उसको प्रोसेस करेगा, देखेगा और फिर उसको ना कंप्यूटर के अंदर स्टोर करेगा उसके काम करने के लिए, तो वही हमारा प्रोसेस स्टेट होता है। उसके बाद जब वो काम रेडी हो जाएगा आगे बढ़ने के लिए, जैसे वो काम हम लोग प्रोसेस हो गया, उसके बाद वो रेडी हो जाएगा कि अब मतलब, तो वो क्या करेगा, सबसे पहले तुरंत रनिंग थोड़े करने लगेगा। अगर कोई काम पहले से भी हो रहा है कंप्यूटर में तो वो क्या करेगा, अभी रेडी स्टेट में रहेगा, अभी मतलब होने के लिए, अभी तुरंत जाने के लिए अभी रेडी रुका रहेगा। और जैसे ही उसके बाद अगर कंप्यूटर फ्री रहेगा तो फिर वो रनिंग, रनिंग स्टेट में चल जाएगा, तो रनिंग काम अपना करेगा और उसके बाद वो काम अगर कंप्लीट हो जाएगा तो टर्मिनेटेड स्टेट में चल जाएगा, वो निकल के बाहर चला जाएगा, ठीक है। लेकिन अगर रनिंग स्टेट में कोई काम हमारा गलत हो गया, जैसे फील्ड हो गया, फेल हो गया, तो वापस हमारा सस्पेंडेड हो जाएगा, तो वापस हमारा कहाँ चल जाएगा, रेडी स्टेट में, और फिर से वहाँ पे वेट करेगा और फिर रनिंग स्टेट में आएगा, फिर ऐसे हमारा काम होता है। तो वही सब चीज़ यहाँ पे लिखा है। डोमिनेंट स्टेट क्या होता है, रेडी। अब इसके बाद हम लोग देखते हैं प्रोसेस शेड्यूलिंग क्या होता है, ठीक है। प्रोसेस शेड्यूलिंग क्या होता है, और ये एक वीवीआई क्वेश्चन है, हर बार एग्जाम में आता है प्रोसेस शेड्यूलिंग, ठीक है। तो प्रोसेस शेड्यूलिंग में तीन प्रकार का प्रोसेस शेड्यूलिंग होता है, एफ सी एफ एस, जैसे first come first serve, shortest job come first और, अ, राउंड रॉबिन शेड्यूलिंग। ये तीन हमारा होता है, वीवीआई रहता है। इसको समझते हैं सबसे पहले। अगर ये एग्जाम में आपका क्वेश्चन हर बार आता ही आता है तो देखो कैसे लिखोगे। सबसे पहले एक प्रोसेस है P one, P two, P three, P four, five, P five, ये पांच प्रोसेस हमारे पास है। और C P U time, C P U time मतलब होता है कितना टाइम उसको लगता है प्रोसेस करने में। जैसे पी वन को लगता है छः मिनट, पी टू को लगता है तीन मिनट, पी थ्री को लगता है फोर मिनट और पी फाइव को लगता है फाइव मिनट, ऐसे ही पी फोर को लगता है टू मिनट, ठीक है। तो इसी काम को देखो फर्स्ट कम फर्स्ट सॉल्व में किस प्रकार से होगा, मतलब नाम से ही क्लियर है कि फर्स्ट कम, जो पहले आएगा वो पहले सॉल्व होगा, ठीक है। वही चीज यहाँ पे लिखा है, in this scheduling algorithm to, uh, the job और process which come first in CPU execute the process in. तो ये फर्स्ट कम फर्स्ट सॉल्व यहाँ से हमारा हो जाएगा। सेम वही चीज़ यहाँ पे लिखा हुआ है। तो देखो समझते हैं सबसे पहले किस प्रकार से काम करता है, ये कैसे अपना डायग्राम बनाइएगा। जैसे ये प्रोसेस हो गया P one, P two, P three, P four, P five, ठीक है। अब सीपीयू टाइम सेम वैसे ही लिखा हुआ है, लिख दिए। तो सबसे पहले आया हमारा पी वन, तो पी वन आया तो सीपीयू टाइम उसका छः मिनट था, तो इसको वेटिंग करना पड़ा, डायरेक्ट सबसे पहले काम हो गया था जीरो मिनट वेटिंग टाइम। ऐसे ही पी टू, तीन मिनट सीपीयू टाइम है तो इसको वेट करना पड़ेगा ना। सबसे पहले ये हमारा पी वन काम हुआ छः मिनट, उसके बाद ना हमारा पी टू का काम हुआ तीन मिनट। तो वेट कितना देर किया ये? छः मिनट काम किया। छः मिनट पहला काम हुआ तो उतना देर तो वेट किया ये। इसके बाद पी थ्री, पी थ्री क्या करता है, जैसे चार मिनट इसका सीपीयू टाइम है तो ये भी वेट करेगा क्योंकि तीन नंबर पे इसका प्रोसेस होगा, तो उसके पहले ये छः मिनट पी वन के लिए वेट करेगा और पी टू के लिए वेट करेगा। इन दोनों काम जब खत्म होगा तब ना हमारा पी थ्री होगा, तो लगभग नौ मिनट ये वेट करता है। ऐसे ही पी फोर दो मिनट इसको लगता है, लेकिन ये वेट कितना देर करेगा, पहले छः मिनट तो फिर तीन मिनट फिर चार मिनट, ऐसे करके तेरह मिनट वेट करेगा। फिर पी फाइव पंद्रह मिनट वेट करेगा। समझ में आया कैसे वेट हो रहा है? इसके बाद टर्न अराउंड टाइम क्या होता है ये समझो। टर्न अराउंड टाइम होता है कि इसको वेट करने में और सीपीयू काम करने में कितना समय लग रहा है, कितना देर वेट किया और कितना देर काम किया, मतलब फाइनल समय का काम को कंप्लीट होने में कितना देर लगता है। तो इन दोनों को हम लोग क्या करते हैं, प्लस कर देते हैं, सीपीयू टाइम और वेटिंग टाइम को। तो छः और जीरो छः हो गया, तीन और छः नौ हो गया, चार नौ तेरह हो गया, और तेरह दो पंद्रह हो गया, और पंद्रह पाँच बीस हो गया। ठीक है, इसके बाद टोटल निकाल देंगे हम कैसे, वेटिंग टाइम 45 हो जाएगा टोटल करेगा तो, और टर्न अराउंड टाइम इसको जोड़ेगा तो 63 हो जाएगा। इसके बाद इसका हम लोग एवरेज भी निकाल देते हैं कि एवरेज वेटिंग टाइम कैसे निकालेंगे। जैसे यहाँ पे गलत है 45 होगा, और इसको भी यहाँ पे सॉल्व कर लीजिएगा, 5 से 45 जाएगा तो 9 बार में, ठीक है। तो ऐसे करके निकाल लेंगे। टोटल हमारा प्रोसेस कितना है, 5 है, तो इसीलिए 45 बाई फाइव कर देंगे तो एवरेज हमारा निकल जाएगा। ऐसे ही टर्न अराउंड टाइम का भी निकाल देंगे एवरेज 5 से करके, ठीक है। इसके बाद शॉर्टेस्ट जॉब फर्स्ट कहने का मतलब है जो सबसे कम सीपीयू का जो टाइम है वो जिसका कम लगता है वो सबसे पहले काम करेगा, वही चीज़ यहाँ पे लिखा है। तो देखो यहाँ पे समझते हैं सबसे पहले ये मेन डायग्राम, बाकी डिफिनीशन अपने से पढ़ के उसको बैठा के अपने से लिख लीजिएगा। तो सबसे कम समय लग रहा है पी फोर को दो मिनट लगता है, तो सबसे पहले ये काम करेगा पी फोर। तो वेटिंग टाइम इसमें कितना है, जीरो। और ये जो नोट्स है आभा टेक लिखा हुआ है हमारा सर का नोट्स है, और ये फिर इसको हमको टाइप करने का समय नहीं था इसलिए मैं इसको यहाँ पे थोड़ा सा प्रॉब्लम आपको होता होगा, लेकिन समय भी हमारे पास नहीं है तो थोड़ा सा प्रॉब्लम आप लोग उठा लीजिएगा, ठीक है। लेकिन आपको क्लियर हो जाता होगा, इतना मैं आपको जानता हूँ। इसके बाद पी टू, उससे उससे कम समय लगता है इसको सी पी यू टाइम तीन मिनट, तो इसको वेट कितना करना पड़ रहा है, ये पहला वाला काम जो कर रहा है इसके लिए वेट करना पड़ रहा है ना इसको, तो दो मिनट। इसके बाद पी थ्री, उससे बाद चार मिनट इसको लगता है, इसको वेट करना पड़ रहा है पाँच मिनट, इसके बाद पाँच मिनट, उसके बाद छः मिनट, तो ऐसे करके वेट इसका निकाल लीजिएगा। मतलब जो सबसे कम रहेगा समय सीपीयू टाइम वो सबसे पहले होगा, फिर उसके बाद, फिर उसके बाद, उसके बाद, इस तरह, ठीक है। और वेटिंग टाइम सेम पहले वाला जैसे बताया वैसे ही, टर्न अराउंड टाइम सेम वही, दोनों को जोड़ देंगे टर्न अराउंड टाइम निकल जाएगा। एवरेज वैसे ही निकाल देंगे, ये 50 हो गया तो 50 बाई फाइव कर देंगे तो टर्न अराउंड टाइम का एवरेज निकल जाएगा। या वेटिंग टाइम भी 30 बाई फाइव कर देंगे तो टर्न अराउंड टाइम निकल जाएगा, वेटिंग टाइम निकल जाएगा। इसके बाद समझते हैं राउंड रॉबिन शेड्यूलिंग क्या होता है, ये अच्छे से समझिएगा। राउंड रॉबिन शेड्यूलिंग थोड़ा अच्छे से समझिएगा, बहुत प्रॉब्लम होता है आपको। ये एक ओल्डेस्ट, ओल्डेस्ट मेथड है, ठीक है, one of the oldest method है। और इसको देखो कैसे हम लोग सबसे पहले सॉल्व करते हैं।
ठीक है, एक चीज़ यहाँ पे और एक लिखा मेन मेन पॉइंट आपको बताते हैं, टाइम शेयरिंग होता है, टाइम इसमें शेयर होता है इस शेड्यूलिंग में, और ये मल्टी यूजर सिस्टम मतलब एक साथ बहुत सारे प्रोसेस को करता है। कैसे करता है, सेम वही चीज़ यहाँ पे लिखे हैं, जैसे यहाँ पे प्रोसेस है हमारा P one, P two, P three, P four, P five, ठीक है, ये क्वेश्चन था और यहाँ पे सॉल्व भी पहले से किया होगा, इसको अच्छे से हम एक्सप्लेन किए हैं। ये सी पी यू हमारा टाइम हो गया सबका, और ये वेटिंग टाइम और टोटल टाइम पहले सॉल्व है, लेकिन कैसे सॉल्व हुआ ये समझने वाली बात है। देखो जैसे राउंड रॉबिन शेड्यूलिंग क्या करता है कि जैसे इसका कहने का टाइम काम है कि टाइम शेयर करता है, मतलब सबको एक सेपरेट टाइम शेयर करता है। जैसे पहला अगर यहाँ पे पांच अगर प्रोसेस आया है तो पहला को अगर एक मिनट समय देगा तो दूसरे को भी एक मिनट समय देगा, तीसरे को भी एक मिनट समय देगा, चौथे को भी एक मिनट समय देगा, पांचवें को भी एक मिनट समय देगा। तो देखो कैसे ये प्रोसेस किया है। जैसे पी वन, सबसे पहले पी वन काम हुआ तो उसको एक मिनट, सबसे पहले पी वन काम हुआ तो एक मिनट उसको समय दे दिया। तो पी वन अब कितना मिनट बचा, सीपीयू टाइम छः मिनट था, चाहे छः मिनट का हो चाहे जो भी, छः था इसके पास, तो एक मिनट इसको एक दे दिया सीपीयू टाइम, तो यहाँ पे कितना बच गया पाँच, तो वही देखो यहाँ पे पाँच लिखे हैं। इसके बाद पी टू को समय दे देगा तो पी टू को दो, दो दूसरे बार में पी टू को समय देगा तो उसको कितना लग रहा है तीन है, तो अब कितना बचेगा दो, तो दो बच गया पी टू। फिर पी थ्री, पी थ्री को समय दिया तो पी थ्री कितना है हमारा फोर है, तो एक इसको समय दे दिया तो कितना बचा थ्री, एक कम होते जाएगा ना, उसी को ऊपर लिख देते हैं। फिर पी फोर को समय दिया तो पी फोर हमारा दो है, तो एक समय उसको दे दिया एक मिनट का, तो कितना बचा एक। और फिर पी फाइव को समय दिया तो कितना बचा पी फाइव चार, ठीक है। और फिर यही काम सबको एक एक मिनट दे दिया और फिर से एक एक मिनट देगा जब तक ये पूरा खत्म ना हो प्रोसेस। और फिर देगा पी वन को, तो पी वन पाँच से कितना बचेगा चार, फिर ये कितना बचेगा पी टू दो से एक बचेगा, फिर ये तीन से एक दो बचेगा, फिर ये एक से जीरो बचेगा। तो यहाँ पे हमारा कौन खत्म होता है पी फोर खत्म होता है। देखो यहाँ से निकल गया पी फोर, तो खत्म हो गया पी फोर। तो ये कब खत्म होता है नाइन, मतलब नौ सीपीयू टाइम जब रहता है तो ये खत्म हो जाता है पी फोर। ध्यान दीजिएगा इसको नौ मिनट पे, इसको मिनट ही लेकर हम चलते हैं तो समझ में आएगा। नौ मिनट पे ये खत्म हो जाता है पी फोर। इसके बाद आगे अभी हम लोग बढ़ते हैं, पी फोर तो खत्म हो गया, फिर से उसके बाद पी फाइव, पी फाइव भी यहाँ पे चार रहता है तो तीन हो जाता है, और फिर से उसके बाद वही प्रोसेस चालू होता है। फिर पी वन होता है यहाँ पे चार से तीन हो जाता है, फिर देखो यहाँ पे पी टू वन रहता है तो जीरो हो जाता है, तो यहाँ पे पी टू भी जीरो होने के बाद निकल जाता है, तो यहाँ पे हमारा पी टू बारह पे निकल जाता है पी टू, इसको भी ध्यान रखिएगा। पी टू कितना पे निकलता है बारह पे। इसके बाद फिर पी थ्री दो से एक हो जाता है, और फिर यहाँ पे पी फोर ख़त्म हो गया तो ख़त्म हो गया वो, पी फाइव फिर तीन से दो हो जाएगा, और यहाँ पे फिर हमारा तीसरा प्रोसेस, तीन बार ये प्रोसेस हो गया। इसका चौथा प्रोसेस फिर करेगा अभी, क्या कि पूरा तरह से सब चीज़ निकला नहीं है, तो फिर यहाँ पे पी वन हमारा तीन से दो हो जाएगा, और ये निकल गया पी टू, पी थ्री फिर हमारा वन से जीरो हो जाएगा, यहाँ पे पी थ्री भी हमारा निकल जाता है, यहाँ पे हमारा सोलह पे पी थ्री भी निकल गया। लेकिन अभी भी प्रोसेस चलेगा क्योंकि पी फोर अभी नहीं निकला है, तो पी फोर निकल गया, पी फाइव नहीं निकला, तो पी फाइव फिर निकलेगा, वन से हमारा जीरो हो जाएगा। तो यहाँ पे पी फाइव भी निकल जाएगा कितना पे, उन्नीस पे, और लास्ट में हमारा बीस पे जाकर पी वन भी निकल जाएगा। ठीक है, तो वही चीज़ यहाँ पे लिखे हैं वेटिंग टाइम। अब वेटिंग टाइम देखो कैसे लिखेंगे, वेटिंग टाइम कैसे हम लोग लिखेंगे। फर्स्ट राउंड में ये इतना पाँच को पहले एक साथ पांच प्रोसेस था तो एक बार में पाँच को काम करा था, पाँच पाँच का पेयर बना ना। फर्स्ट राउंड में सबको एक एक मिनट दिया, फिर सेकेंड राउंड में सबको एक एक मिनट दिया, फिर थर्ड राउंड में सबको एक एक राउंड एक एक मिनट दिया, फिर फोर्थ राउंड, और जैसे जैसे जो निकलते जाएगा उसको हम लोग हटाते जाएंगे। तो देखो पी वन हमारा कब निकलता है, पी वन यहाँ पे हमारा पी वन निकलता है बीस पे, पी वन हमारा निकलता है बीस पे, तो टोटल टाइम हमारा कितना हो जाएगा बीस। ऐसे पी टू हमारा कब निकलता है बारह पे, तो टोटल टाइम कितना हो जाएगा बारह। ऐसे ही हमारा पी थ्री कब निकलता है सोलह पे, तो टोटल टाइम हमारा हमारा हो जाएगा सोलह। पी फोर कब निकलता है हमारा नौ पे, तो टोटल टाइम नौ। और पी फाइव कब निकलता है उन्नीस पे। थोड़ा सा लेंदी है, समझ में आ जाएगा, बहुत लेंदी नहीं है, मतलब आपको थोड़ा भी लगता होगा शुरू में, एक बार अपने से देखिएगा समझ में आ जाएगा कैसे काम हो रहा है। तो उन्नीस टोटल टाइम हो गया। अब वेटिंग टाइम इसको हम लोग कैसे निकालेंगे, वेटिंग टाइम सीधे आपको यहाँ पर दिखता होगा, टोटल टाइम में से सीपीयू टाइम माइनस कर देंगे, वेटिंग टाइम निकल जाएगा। तो बीस में से छः जाएगा तो चौदह, बारह में से तीन जाएगा तो नौ, यहाँ पे सोलह में से चार जाएगा तो बारह, नौ में से दो जाएगा तो सात, और उन्नीस में से पाँच जाएगा तो चौदह। तो वेटिंग टाइम निकल गया। अब इसको एक सबको जोड़ देंगे और इसको भी जोड़ देंगे टोटल टाइम को। तो जैसे जोड़ने के बाद आ जाएगा हमारा वेटिंग टाइम 56, तो एवरेज निकाल देंगे 28, और ऐसे टर्न अराउंड टाइम भी आ जाएगा तो 38। यही हमारा turn around time, total time को टर्न अराउंड टाइम भी बोलते हैं। तो यहाँ पे हमारा ये खत्म होता है तीनों डायग्राम बना बना के थोड़ा थोड़ा छोटा छोटा डिफिनीशन लिख के और डायग्राम बना के अपना लिख लीजिएगा। अगर तीनों बहुत बार तीनों एक साथ बोल देता है कि इसको डिफाइन करिए तो आसानी से इसको लिख सकते हैं, और ये पेज भी ज़्यादा ले लेगा, तीन चार पाँच पेज में आप आराम से इसको करिएगा। इसके बाद आता है डेडलॉक। ये भी भी है, ये भी क्वेश्चन है, डेडलॉक बार बार रिपीट करता है। डेडलॉक क्या होता है, तो इसको एक बार अपने से पढ़ लीजिएगा। एक बार इसको मैं अच्छे से यहाँ पे भी बताया हूँ डेडलॉक होता क्या है। देखिए ये is a state between two or more process in which they are compe-, uh, competing for each other resource by completing their task and no one is ready to the leave resource, that's mean waiting for that which cannot occur. मतलब डेडलॉक क्या होता है, जैसे मान के चलो कि दो काम है और एक साथ दो या दो से अधिक प्रोसेस हो रहा है, ठीक है, और जैसे यहाँ पे समझने वाला फिगर बनाया, जैसे पी वन है पी टू है, पी वन काम कर रहा है आर वन के लिए और पी टू काम कर रहा है are to के लिए, लेकिन पी वन फिर सोच रहा है कि मेरा एक काम हम are to को भी दे दें और पी टू सोच रहा है कि हम आर वन को दे दें, लेकिन कोई काम एक दूसरे को छोड़ना नहीं चाहता। ये अभी नहीं चाहता कि हम आर वन का छोड़ दें, जब तक ये इसको छोड़ेगा नहीं आर वन को तब तक ये are to पे काम कैसे करेगा, और ऐसे ही पी टू जब तक are to को छोड़ेगा नहीं तब तक ये आर वन का काम कैसे करेगा। तो ऐसा जब कंडीशन आ जाता है तो वो हमारा डेडलॉक होता है। और अच्छे से यहाँ पे समझते हैं, जैसे यहाँ पे लिखे हैं, जैसे स्टेप फर्स्ट में पी वन are one का काम कर रहा है तो आसानी से कर रहा है, एक काम है इसमें कोई दिक्कत नहीं है।
स्टेप टू में देखो पी वन काम कर रहा है आर वन का और पी टू काम कर रहा है आर टू का, तो कोई दिक्कत नहीं है। ऐसे ही स्टेप थ्री में पी वन काम कर रहा है आर वन का और पी टू काम कर रहा है आर टू का, लेकिन पी वन सोच रहा है कि हम आर टू का भी काम करें, लेकिन ये वेट कर रहा है, तो कोई बात नहीं, इसमें भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन पी स्टेप फोर में पी वन काम कर रहा है आर वन का और पी टू काम कर रहा है आर टू का, और पी वन सोच रहा है कि वेट कर रहा है आर टू के लिए काम करने के लिए और आर टू सोच रहा है कि हम आर वन के लिए काम करेंगे, तो यही हमारा डेडलॉक होता है। एक साथ जब सर्कुलर कंडीशन आ जाता है, वेटिंग कंडीशन आ जाता है, तो वो हमारा डेडलॉक होता है, ठीक है। और ये इसका नेसेसरी कंडीशन होता है, डेडलॉक कब कब होता है, जैसे it two process can not use same resource at same time. इसके बाद hold and wait, a process wait for some resource while holding an another resource at the same time. Circular wait, वही सर्कुलर वेट, ऐसा अगर कंडीशन आ जाता है तो हमारा डेडलॉक होता है। थोड़ा सा इसको अपने से भी रिसोर्स करके खोज के लिख लीजिएगा, जितना मेरे को मिला वहाँ से मैं आपके लिए लाया हूँ। इसके बाद मेमोरी मैनेजमेंट क्या होता है देख लीजिएगा, थोड़ा बहुत बहुत कम आता है ये सब क्वेश्चन। सिंगल प्रोसेसिंग मॉनिटर ये नहीं आता है, यहाँ पर था तो मैं आपको ऐसे ही रहने दिया, आता है नहीं। इसमें मेन एक चीज़ आपको आता है वर्चुअल मेमोरी, इसको भी देख लीजिए, थ्योरेटिकल चीज़ है, पढ़िएगा इसमें से। पेजिंग, पेजिंग मेरा आया था 2022 में, पेजिंग जरूर देख लीजिएगा, अभी थ्योरेटिकल चीज़ है, इसको अपने से रीडिंग करिएगा। सेगमेंटेशन, ये सब आपको नोट्स हम आपको दे देंगे, आपको पहले ही बताया था कि आपको नोट्स दे देंगे और थोड़ा बहुत आपको हिंट कर देंगे। इसके बाद फाइल मैनेजमेंट, डायरेक्टली स्ट्रक्चर क्या होता है, और जैसे यहाँ पे आपका हम जो क्वेश्चन वीवीआई क्वेश्चन जो कराए थे वो भी यहाँ पे लेके आए हैं, तो देखते हैं इसका कौन-कौन क्वेश्चन आप कैसे लिखेंगे। जैसे पहला क्वेश्चन है operating System क्या होता है और उसका टाइप लिखने के लिए, तो आपको जैसे ही सबसे पहले बताए हैं फर्स्ट में ही, फर्स्ट में बताएँ कि operating System लिख दीजिएगा, what is operating system इतना बड़ा, और टाइप लिखना है, ये फिगर भी बना दीजिएगा, पेज भर जाएगा आपका। और इसके बाद टाइप ये पूरा लिख दीजिएगा, ठीक है, और इस सबके बारे में डिफाइन कर दीजिएगा। सोचिए आपका लगभग ये आपका, आ, छः सात आठ पेज तो आराम से यही ले लेगा, अगर ये क्वेश्चन आ जाए तो और अच्छा है। इसके बाद हम लोग देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, ये क्वेश्चन हो गया। दूसरा क्वेश्चन है डिफाइन प्रोसेस, प्रोसेस स्टेट और प्रोसेस कंट्रोल ब्लॉक, ये भी आपको यहाँ पर देखिए नोट्स में है, पढ़ लीजिएगा। हम्म, कहीं दिए थे हम प्रोसेस स्टेट यहाँ पे है ना, यही प्रोसेस स्टेट है, ये पूरा तीनों के बारे में, पांचों के बारे में लिख देगा, थोड़ा छोटा छोटा डिफिनीशन हो जाएगा। इसके बाद पीसीबी प्रोसेस कंट्रोल ब्लॉक, ये नोट्स में दिए थे हम, बोले ना, प्रोसेस यूजलिंग हो गया।
और कुछ है नहीं। तो क्या था इसमें, यही चीज़ था, process state, process control block, PCB, तो ये भी हो गया। इसका तीसरा नंबर जो आपको अभी कराएं, first come first solve, shortest job और सीपीयू शेड्यूलिंग, डायरेक्ट पूछा कंपेयर करने के लिए दोनों के बीच में, तो दोनों का डिफाइन कर दीजिएगा तो कंपेयर हो जाएगा कि फर्स्ट कम क्या होता है, जो सबसे पहले आता है वो सबसे सॉल्व, सॉल्व होता है, और शॉर्टेस्ट जॉब मतलब जो सबसे कम सीपीयू टाइम रहता है वो सबसे पहले सॉल्व होता है, तो ये दोनों का ये कंपेयर हो जाएगा। फोर्थ नंबर क्वेश्चन है कि discuss the necessary condition of deadlock, ठीक है, डेडलॉक क्या होता है, उसका नेसेसरी कंडीशन क्या होता है, तो ये भी क्वेश्चन है। थोड़ा मोड़ा मैं आपको हिंट किया हूँ, इसको और अपने से भी थोड़ा सा, थोड़ा बहुत अपने से खोज लीजिएगा operating System में और समझ लीजिएगा। जैसे मैं आपको बता दूँ नेसेसरी कंडीशन, जैसे एक सर्कुलर कंडीशन जैसे आता है ना, जैसे माना चलो कि ये एक प्रोसेस है, कंप्यूटर ये काम कर रहा है, इस, इस प्रोसेस पे काम कर रहा है, और दूसरा कंप्यूटर पी टू पे काम कर रहा है, लेकिन ये कंप्यूटर चाहता है कि हम इसके लिए काम करें और ये चाहता है कि उसके लिए काम करें, लेकिन अब देखो यहाँ पे वेटिंग कंडीशन आ गया, एक तो पहले से काम कर रहा है और एक दूसरे के लिए वेट भी कर रहा है, तो ऐसा कंडीशन जब आता है तो उसी को हम लोग बोलते हैं डेडलॉक कंडीशन, ठीक है, सर्कुलर कंडीशन आ जाता है। तो इसके बाद फाइव नंबर क्वेश्चन है, explain the concept of paging और सेगमेंटेशन, ये आपको नोट्स में दे दिए हैं, पेजिंग सेगमेंटेशन, ये अच्छे से आप लोग पढ़ लीजिएगा, थ्योरेटिकल चीज़ है। और ये हमारा foxpro का है, तो foxpro लगभग वो पूरा अथी कमांड करा दिए हैं, तो यहाँ से पूरा अच्छे से इसको कर लिए होंगे। सेवन नंबर है प्रोसेस मैनेजमेंट, ये भी आपको नोट्स में है। इसके बाद एट नंबर क्वेश्चन है मल्टी यूजर और मल्टी टास्किंग क्या होता है, तो ये आपको types of operating system, ये आप दोनों के बारे में लिख सकते हैं। प्रोसेस शेड्यूलिंग और प्रोसेस स्टेट, प्रोसेस स्टेट आपको करा दिए, वही सब स्टेट है कि रनिंग स्टेट वगैरह का पूरा डिफाइन कर दीजिएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन में explain the function of operating system in detail, function of operating system आपको नोट्स में है, वहाँ से पढ़ लीजिएगा। इसके बाद write short notes of process control PCB क्या होता है और डिस एलोकेशन मेथड क्या होता है, ठीक है, ये चीज़ है, ये डिस एलोकेशन मेथड थोड़ा सा देख लीजिएगा। और एक चीज़ यहाँ पे तो आपको मैं बहुत अच्छे से कुछ हेल्प कर दिया operating System का, ठीक है, इसमें से बहुत क्वेश्चन आप आराम से तीन चार पाँच क्वेश्चन तो नहीं, लेकिन हाँ पाँच क्वेश्चन भी आपको लिख सकते हो, तो यहाँ से आप मतलब कर सकते हो। लेकिन आप जो बुक खरीदे होंगे, आपको बुक में सजेस्ट किया था operating System का, पाटलिपुत्रा लिखा हुआ बुक सजेस्ट किया था, तो उस बुक का हेल्प से आप क्वेश्चन का आंसर थोड़ा एक दो क्वेश्चन, बहुत सारा क्वेश्चन को प्रैक्टिस कर लीजिएगा operating, operating system का, तो, <coughs> तो उसके बाद आपका कोई क्वेश्चन एग्जाम में छूटने वाला नहीं है। और बहुत सारा क्वेश्चन इससे बहुत जैसे इजी इजी क्वेश्चन आता है, पहले operating System क्या होता है, types of operating system क्या होता है, इसका फंक्शन ऑफ operating System क्या होता है, डेडलॉक कंडीशन क्या होता है, डेडलॉक क्या होता है, इसके बाद फर्स्ट कम फर्स्ट सॉल्व क्या होता है, शॉर्टेस्ट जॉब क्या होता है, ये सब क्वेश्चन आता है एग्जाम में, जो मैं आपको इजी इजी था और जो मतलब थोड़ा सा हार्ड था उस चीज़ को करा दिया, और जो थ्योरेटिकल चीज़ है वो अब अपने से कर लीजिएगा। जैसे पेजिंग सेगमेंटेशन क्या होता है उसको नोट्स भी दे दिया, वहाँ से आप लोग पढ़ लीजिएगा। और एक दो चीज़ जो छूट जा रहा होगा, जो यही मेरे पास नोट्स अवेलेबल था इसलिए मैं इसको पढ़ा दिया, और थोड़ा बहुत अगर Syllabus में मैं देख के पढ़ाया हूँ, ठीक है, आपका लगभग Syllabus में इतना ही है, आ, इससे बाहर आपको नहीं जाना चाहिए। लेकिन अगर एक दो चीज़ अगर आपको छूट रहा होगा तो उसको अपने से कर लीजिएगा। और यहाँ पे आपका recovery batch पूरा यहाँ पे आपको मैं बताया था ख़त्म हो गया। फिर भी अगर मेरे को कुछ आपको हिंट देना होगा तो ज़रूर मैं वीडियो में बीच बीच में आकर आपको कर दूंगा। अभी आपके एग्जाम में दस दिन समय है, पंद्रह बीस दिन लगभग अभी समय है, ठीक है। तो यहीं पे इस वीडियो को मैं एंड करता हूँ। वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। मिलेंगे फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।